Hello everyone, welcome back to the channel. Corporate accounting का एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट चैप्टर है holding company. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। holding company क्या है, जो आज के, अ, वीडियो में हम लोग जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो इस तरह से है। पहले तो holding company क्या है, holding company पर चर्चा करेंगे, उसके डेफिनेशन कॉन्सेप्ट पर। subsidiary company क्या है, टाइप्स ऑफ subsidiary company कितने तरह के होते हैं, और holding company करने के एडवांटेजेस, के लाभ क्या हैं और डिसएडवांटेजेस क्या हैं। Consolidated Balance Sheet क्या है, दोनों कंपनी का जो मिलाकर जो Balance Sheet बनाते हैं, Consolidated Balance Sheet कैसे बनाते हैं, क्या होता है, और कुछ वर्किंग्स यानी कुछ कैलकुलेशन हम लोग सीखने वाले हैं, जैसे कि, अ, कैपिटल प्रॉफिट या फिर प्री एक्विजिशन प्रॉफिट क्या है, रेवेन्यू प्रॉफिट या फिर post acquisition profit, minority interest और गुडविल या फिर Capital Reserve का कैलकुलेशन आज हम लोग सीखने वाले हैं। क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट क्लास से, नेक्स्ट वीडियो से करेंगे। आज हम लोग सारा कुछ कॉन्सेप्ट सीख लेते हैं। आइए, तो सबसे पहला बात तो है holding company क्या है। कहते हैं कि जब कोई एक कंपनी किसी दूसरे एग्जिस्टिंग कंपनी के मोर देन 50% यानी 50% से ज़्यादा शेयर अगर खरीद ले, अक्वायर कर ले, तो जिस कंपनी ने शेयर अक्वायर कर लिया है उसको हम लोग बोलते हैं holding company, और दूसरे जिस कंपनी का शेयर अक्वायर कर लिया गया है उसको हम लोग बोलते हैं subsidiary company. Holding company में होल्ड सबसे आप समझ रहे हैं, होल्ड करने का मतलब होता है कंट्रोल, यानी एक ऐसी कंपनी जिसने दूसरी कंपनी के 50% से ज़्यादा शेयर खरीद लिया तो उसका जो कंट्रोल है दूसरे कंपनी पर हो जाएगा। सही बात है। तो कंट्रोल एक तरह से हम लोग खरीद लेते हैं, दो तरीके से है, या तो आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में आपका पार्टिसिपेशन बढ़ जाए, या फिर आप इक्विटी शेयर्स जो है उस कंपनी का 50% से ज़्यादा खरीद लें। आप जितने का शेयर खरीद लेते हैं इनडायरेक्टली, उस शेयर कैपिटल जो है वो कंपनी का मालिक होता है, किसी भी कंपनी का। तो शेयर कैपिटल उतना शेयर अगर आप अक्वायर कर लेते हैं एक लमसम अमाउंट पे करके subsidiary company को, तो इनडायरेक्टली उतना ही परसेंट, मान लो 60% हम लोगों ने एक कंपनी का शेयर खरीद लिया, तो इनडायरेक्टली 60% उस कंपनी के 60% एसेट्स और लाइबिलिटीज़ पर भी तो आपका अधिकार हो गया, और उस कंपनी पर आपका एक टेरिफिक कमांड हो जाता है। आप मैनेजमेंट अपने तरीके से चला सकते हैं, कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपने तरीके से आप अपॉइंट कर सकते हैं, उसको डिसअपॉइंट कर सकते हैं, और सारी चीज़ें अपने तरीके से आप चला सकते हैं। तो holding company हम लोग उसको बोलते हैं। आगे holding company कौन है? According to the section 246, section 246 जो है आपका कंपनीज एक्ट 2013 में, वो कहता है holding company is a compulsory sorry company. Holding company एक ऐसा कंपनी है which controls another company और companies by acquiring all the majority of its shares कहता है कि अक्वायरिंग ऑल द मेजॉरिटी, यानी मेजॉरिटी शेयर अगर आप दूसरे कंपनी का अगर आप अक्वायर कर लेते हैं तो किसी एक कंपनी का शेयर अगर आपने 50% से ज़्यादा शेयर एक्वायर कर लिया तो आपका एक subsidiary company हो सकता है। अगर आपने एक से ज़्यादा ए लिमिटेड और बी लिमिटेड और सी लिमिटेड तीन अलग-अलग कंपनी हैं, उनका अलग-अलग शेयर कैपिटल है और इन तीनों कंपनीज का अलग-अलग आपने अगर 50% से ज़्यादा ए कंपनी का, 50% से ज़्यादा बी कंपनी और 50% से ज़्यादा अगर सी कंपनी का अगर आपने शेयर खरीद लिया है, अक्वायर कर लिया है, तो ऐसे कंपनी में, ऐसे केसेस में एक holding company के 2-3 subsidiary कंपनीज हो सकते हैं। इसीलिए यहाँ कहा है कंपनी और कंपनीज। तो मेजोरिटी शेयर अगर आप खरीद लेते हैं तो आप बन जाते हैं holding company, और वोटिंग राइट्स जो होता है इक्विटी शेयर होल्डर्स ही वोट करते हैं, तो वोटिंग राइट्स पर भी आपका अधिकार हो जाता है, या फिर कंट्रोलिंग, उसका जो कंट्रोल है आपके हाथ में आ जाता है। The composition of its board of directors, board of directors जो कंपनी को चलाती है उस पर भी आपका कंट्रोल हो जाता है। एक तो ये तरीका होल्डिंग का। Holding company in relation to one और more another companies means a company of which such companies are subsidiary companies. सही बात है। कहता है कि एक या एक से ज़्यादा कंपनीज को अगर holding company ने एक्वायर कर लिया है तो इसको हम लोग, अ, subsidiary कंपनीज कह सकते हैं जिसके शेयर को एक्वायर कर लिया गया है। It's clear that holding company is one which has one और मोर subsidiary कंपनीज। सही बात है। holding company वो कंपनी है जिसकी एक या एक से अधिक subsidiary कंपनीज हो सकती है, and enjoys control over them, और इन सारे कंपनीज पर जो है वो कंट्रोल को इंटरटेन कर सकती है, इनका कंट्रोल होता है। <clears throat> आगे चलो, अब आगे subsidiary company. A subsidiary company, subsidiary company कौन है जी? देखो, a subsidiary company is a company that is controlled by another company. जो holding company के द्वारा कंट्रोल हो, किसी दूसरे कंपनी के द्वारा कंट्रोल किया जाता हो, तो जो कंपनी कंट्रोल किया जा रहा है वो subsidiary company, जिस कंपनी के द्वारा होल्ड, अ, कंट्रोल किया जा रहा है वो holding company. दूसरे तरीके से देखें तो a subsidiary company is that whose shares are acquired by another company. जिस कंपनी का शेयर्स दूसरे कंपनी के द्वारा अक्वायर कर लिया गया है उसको subsidiary company हम लोग बोलते हैं। आगे देखिए, The subsidiary company continues its business as usual because, uh, acquisition of controlling interest by another company doesn't mean it liquidation, its liquidation. कहता है controlling the interest by another company is not liquidation. कहता है कि एक कंपनी के द्वारा दूसरे कंपनी या कंपनीज के मोर देन 50% शेयर को अगर एक्वायर कर लिया गया है तो वो जो दूसरी कंपनी है यानी subsidiary company जो है वो भी एज यूजुअल ही रन करती है। शेयर्स दूसरे कंपनी का एक्वायर कर लेने का मतलब ये नहीं होता है कि जिस कंपनी का शेयर एक्वायर कर लिया गया है यानी subsidiary company जो है उसका लिक्विडेशन हो गया है, ऐसा नहीं है। लिक्विडेशन का मतलब होता है winding up of the company, यानी कंपनी को बंद कर देना। तो जिस कंपनी का आपने शेयर खरीद लिया है, एक्वायर कर लिया है, तो उसको हम लोग बोलेंगे subsidiary company. Subsidiary company भी as it is as usual पहले जैसा ही चलती है, रन करती है। हाँ, उस पर control, regulation, operation, management, board of directors अब जो है वो holding company के हाथ में है, लेकिन वो बंद नहीं हो गई है, वो चल रही है पहले की तरह एज यूजुअल। आगे देखिए, अब बात करते हैं कि एक holding company जो है कैसे holding company बन सकती है और उसका कोई दूसरा subsidiary company बन सकता है। जनरली दो होता है, लेकिन यहाँ तीन तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। किसी बुक में तीन है, मैक्सिमम बुक में दो ही मिलेगा आपको। A company became holding company कैसे? एक तो कहता है by controlling the composition of the board of directors of another company. दूसरे कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में अगर आपका कंपोजिशन हो जाए तो आप उस कंपनी के holding company हो जाएंगे। दूसरा तरीका है, एक तो तरीका आपका ये हो गया, दूसरा तरीका है by controlling a holding company which controls another subsidiary company और कंपनीज। जो दूसरे एक या एक से ज़्यादा कंपनीज को अगर उसके जिसके एक या एक से ज़्यादा subsidiary कंपनीज हैं, यानी वो अगर holding company है और उसके कुछ subsidiary company है तो इनडायरेक्ट holding company है ही। होल्डिंग सूत्रधारी कंपनी कहते हैं, सब्सिडरी यानी सहायक कंपनी जो सहायता करती है। तो जिसके भी दो चार सहायक कंपनियां हैं यानी subsidiary company है तो वो तो holding company हो ही जाएगा ऑटोमेटिक। तीसरा तरीका है by holding more than 50% of share, जिस पर हम लोग का फोकस सबसे ज़्यादा है, है ना। तो 50% से ज़्यादा अगर वोटिंग राइट्स अगर आपका शेयर्स का अगर दूसरे किसी भी कंपनी पर अगर है तो आप holding company हैं। ऐसी कंपनी को हम लोग holding company कहते हैं। Subsidiary company फिर दो तरह का हो सकता है। एक तो ऐसा subsidiary company हो सकता है जिसका कि 100% शेयर जो है holding company ने एक्वायर कर लिया हो, जिसमें कि माइनॉरिटी इंटरेस्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्या होता है माइनॉरिटी इंटरेस्ट, आगे चर्चा करेंगे। तो subsidiary company दो तरह का, एक तो होता है होली ओन्ड, यानी होली ओन्ड का मतलब होता है पूरा खरीद लिया गया है, यानी 100% जो शेयर है पूरा का पूरा उस कंपनी का आपने खरीद लिया है। दूसरा होता है पार्टली ओन्ड, यानी 50% से आप ज़्यादा खरीदा है आपने, लेकिन 100% से लेस देन 100%, 100% से शेयर आपने कम खरीदा है, यानी 60, 70, 80, 90, 95% शेयर भी अगर आपने खरीदा तो आप होल्डिंग, दूसरा subsidiary company. तो जिस कंपनी का आपने 100% शेयर खरीद लिया उसका तो इंटरेस्ट कंपनी में रहा ही नहीं। इंटरेस्ट यानी हित, उसका कैपिटल, उसका शेयर कैपिटल, उसका पोजीशन, उसका existence in the company, holding company में है ही नहीं बिल्कुल। लेकिन अगर पार्टली ओन्ड अगर कंपनी है, subsidiary company अगर हो, इसका मतलब है कि अगर 70%, 70% अगर holding company ने शेयर खरीद लिया है, एक्वायर कर लिया है, तो 30% का जो है माइनॉरिटी इंटरेस्ट जो है बचा रहेगा कंपनी में। इसको माइनॉरिटी इंटरेस्ट बोलते हैं और आगे हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, आज सीखेंगे भी कैसे कैलकुलेट करते हैं। एडवांटेजेस क्या है holding company, क्यों किया जाता है, क्यों लोग, अ, लगे पड़े रहते हैं कि holding company अपन, क्यों, क्या रीज़न है। पहला तो है easy method of acquiring control. अगर किसी कंपनी पर अगर आपको कंट्रोल करना है, उसको नियंत्रण में लेना है, तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप holding company बन जाए। मतलब उस कंपनी का 50% से ज़्यादा शेयर को अक्वायर कर लें, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में आपका कंट्रीब्यूशन हो जाए, या फिर इनडायरेक्टली आपका कंट्रोल उस पर हो जाए, तो holding company बन करके ही आप दूसरे कंपनी पर अच्छा कंट्रोल जमा सकते हैं, अपना कर सकते हैं। दूसरा है benefits of the self goodwill. किसी एक कंपनी का पहले से मार्केट में गुडविल है, लेकिन दूसरे कंपनी को अगर आपने एक्वायर कर लिया तो फिर उसका गुडविल भी आपके साथ अटैच हो जाता है, ऐड हो जाता है और आपका गुडविल मार्केट में बढ़ जाता है। तो ये भी एक कारण है कि लोग होल्डिंग गुडविल, holding company बनाना चाहते हैं। Elimination of competition, A limited B limited दो अलग अलग कंपनी है, लेकिन ए दोनों में कंपटीशन होता रहता था और भी कंपनीज के बीच में, लेकिन ए लिमिटेड ने क्या किया, आपसी म्यूचुअल कंपटीशन को रिमूव करने के लिए, कट डाउन करने के लिए, कट शॉर्ट करने के लिए इसने क्या किया, बी लिमिटेड से जो है उसको अक्वायर, उसके, अ, 50% से ज़्यादा शेयर को अक्वायर कर लिया। तो अब तो ये अच्छा, इसको पेरेंटिंग कंपनी ही बोलते हैं। पेरेंट्स जो उसका अपब्रिंगिंग में लगे रहते हैं, पालन पोषण करते हैं, नर्चर करते हैं। तो holding company जो है पेरेंटिंग कंपनी कहते हैं, पेरेंट कंपनी इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर में subsidiary company फलता फूलता है, रहता है। तो एक तो तरीका आपका ये हो गया कि कंपटीशन को रिमूव किया जा सकता है, एलिमिनेट किया जा सकता है। आगे है benefits of internal and external economics. जो दोनों कंपनीज के अपने अपने जो इकोनॉमिक्स हैं, दोनों अगर कंपनी मिल जाए तो फिर दोनों का जो है इकोनॉमिकली बहुत सारा लाभ इनको देखने को मिल सकता है, वो बेनिफिट का लाभ लेते हैं ये। और कुछ अलग अदर बेनिफिट्स हैं जिसके कारण holding company बनाते हैं ये। डिसएडवांटेजेस भी कुछ हैं, हानियाँ क्या क्या है जी। Fraud in inter company transactions. Holding company करने के बाद holding company जो है वो subsidiary company पर अपना दबाव बना करके रखते हैं, प्रेशर बना करके रखते हैं। और क्या है, कहते हैं फ्रॉड और धोखाधड़ी जो है गबन कर लेते हैं, उस पर अत्याचार होता रहता है, शोषण करते रहते हैं, exploitation, operation, fear of operation, operation exploitation एक तरह का। माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स होते हैं तो उन पर इनका दबाव चलता रहता है, जो सही नहीं है वो भी ये कर सकते हैं। फोर्स्ड फोर्स्ड अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर्स, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है ये अपने तरीके से अपॉइंट करते हैं, जो पसंद ना आए उनको रिमूव हटा देते हैं, एलिमिनेट कर देते हैं, और अपने तरीके से जिनका इनसे बनेगा अच्छा, ऐसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपने अनुसार ये अपॉइंट करते हैं, फोर्सफुली अपॉइंट करते हैं पूरे दबाव के साथ। फियर ऑफ मिसमैनेजमेंट, और मैनेजमेंट में जो है ये गड़बड़ी और अपना दबाव प्रेशर क्रिएट करना चाहते हैं, मैनेजमेंट में भी इनका चलता है, तो इसलिए भी holding company का ज़रूरत है, holding company लोग करते हैं, ये है। आगे आइए, अब हम लोग बात करते हैं कि holding company subsidiary company. तो holding company जो है subsidiary company के शेयर को अक्वायर कर लेगी, तो किस तरह से अक्वायरमेंट होता है और क्या होता है, आइए चर्चा करते हैं। पहले समझते हैं कि दो अलग-अलग कंपनी है। holding company, मैंने उसके नाम में ही एच लिमिटेड आपको बुक में भी देखने को मिलेगा, तो मैंने भी यहाँ पर एच लिमिटेड लिया है, आप देख सकते हैं। तो एच लिमिटेड मैंने लिया है, और जो subsidiary company का Balance Sheet है एस लिमिटेड। Balance Sheet तो अभी हम लोग बनाएंगे वो, आ, वर्टिकल फॉर्म में होगा according to the Indian Companies Act 2013, लेकिन अभी मैंने पुराने ढंग का हॉरिजॉन्टल, आ, फॉर्म का Balance Sheet लिया है, समझने में आसान होगा, मेरे को समझाने में आसान होगा। आइए देखते हैं। तो ये रहा दो अलग-अलग कंपनीज का Balance Sheet आपके पास है। जैसे ये एच लिमिटेड है, इस एच लिमिटेड कंपनी में आप देखिए इसके 10,000 शेयर हैं, दस-दस रुपये वाले, तो 1 लाख रुपए के शेयर हैं, कुछ रिजर्व एंड सरप्लस हैं, कुछ लोन्स वगैरह लाइबिलिटीज़ हैं, और ये रहे कुछ एसेट्स। काम का बात यहाँ पर आप देखिए इन्वेस्टमेंट है ना, एसेट साइड में ही इन्वेस्टमेंट होगा। तो कहता है इन्वेस्टमेंट, ये इन्वेस्टमेंट क्या है जी, देखिए ध्यान से। कहता है कि इन्वेस्टमेंट जो है वो 50,000 रुपये का है। काहे का इन्वेस्टमेंट है, देखिए कहता है कि 3600 शेयर्स इन एस लिमिटेड। कहता है कि ये जो एस लिमिटेड है, सब्सिडरी लिमिटेड है, उसके 3600 शेयर को एक्वायर कर लिया गया है। कितने में? 50,000 रुपये में। तो इस 3600 शेयर जो है कितने रुपये वाला है? दस-दस रुपये वाला है, और इसको एक्वायर कर लिया 50,000 में। तो 3600 इंटू दस, ये हो गया 36,000। तो 36,000 रुपये के शेयर को 50,000 रुपये में एक्वायर कर लिया गया है। नॉमिनल वैल्यू कितना है इस 3600 शेयर का? 36,000। तो कम में यानी तीस पैंतीस हज़ार में भी एक्वायर किया जा सकता है, ज़्यादा में भी एक्वायर किया जा सकता है, ये तो holding company पर डिपेंड करता है। आइए तो <coughs> सॉरी, तो holding company ने एस लिमिटेड के यानी सब्सिडरी के 3600 शेयर को एक्वायर कर लिया है 50,000 रुपये में। आइए देखते हैं subsidiary company का Balance Sheet में क्या हालचाल है। यहाँ लायबिलिटी साइड में आप देखिए तो subsidiary company में 4000 यानी 4000 शेयर्स हैं, एक शेयर 10 रुपये का है, टोटल शेयर 40,000 रुपये का है।
आगे देखिए जनरल रिजर्व कुछ है, कुछ लायबिलिटीज वगैरह है और कुछ एसेट्स है। Balance Sheet का टोटल 80,000, होल्डिंग का टोटल है आपका 1,70,000। तो अब आगे देखिए, अब हम लोग को करना क्या है इस चैप्टर में, हम लोग को जर्नल एंट्री वगैरह नहीं करना है। जनरली हम लोग को Consolidated Balance Sheet बनाना है। कॉन्सोलिडेट का मतलब होता है इकट्ठा, एक साथ दोनों को मिलाकर कंबाइंड ज्वाइंट Balance Sheet बनाना है। यानी holding company के खाते में ये एक्विजिशन के बाद एक नया Balance Sheet बनाया जाएगा जिसमें कि holding company के सारे अपने एसेट्स एंड लायबिलिटीज और शेयर कैपिटल होंगे, साथ ही साथ जो पुराने सॉरी मतलब subsidiary company जो है उसके भी सारे एसेट्स और लायबिलिटीज जो है हमारे इसी Balance Sheet में दिखेंगे। यानी दोनों कंपनी के Balance Sheet को हम लोग एक साथ कंपाइल कर देंगे, कॉन्सोलिडेट कर देंगे और कॉन्सोलिडेट करने के बाद आपको ये जो Balance Sheet बनाना होगा जिसको हम लोग बोलते हैं Consolidated Balance Sheet, ये रहा। ये कैसे बना अभी हम लोग चर्चा करेंगे, आप घबराइए मत। तो ये जो कैसा है जी, तो इसमें हम लोग देखेंगे कि अपना holding company का अपना शेयर कैपिटल है और ये Consolidated Balance Sheet ही हम लोग को बनाना है। बनाना बड़ा काफ़ी आसान है। एक सीक्वेंस से हम लोग देखेंगे कि दोनों अलग-अलग कंपनीज के जो भी एसेट्स है, फॉर एग्जांपल आसेट साइड में हम लोग क्या लिखेंगे, बिल्डिंग एच लिमिटेड का प्लस एस लिमिटेड का, यानी 40 प्लस 35, 75,000 लिखेंगे बिल्डिंग में। मशीनरी 30 प्लस 16, ये 46,000 लिखेंगे हम लोग। फर्नीचर 25,000 और 10,000, 35,000, 35,000 लिखेंगे। इस तरह से हम लोग को दोनों कंपनीज के हम लोग को एसेट्स को कंबाइंड करके, इकट्ठे करके, ज्वाइंट करके हम लोग को लिखना है। और रिजर्व एंड सरप्लस का क्या करना है, इसके लिए कुछ ट्रीटमेंट हम लोग करना है। रिजर्व एंड सरप्लस को कंबाइंड करके नहीं लिखना है, उसमें कितना हिस्सा हम लोग अक्वायर करेंगे, कैसे मिलेगा, इस पर आगे चर्चा करेंगे। हाँ, लायबिलिटीज का वैसे ही करना है, बस शेयर कैपिटल को नहीं लिखना है। और रिजर्व एंड सरप्लस का जो है ये, अ, subsidiary company का जो रिजर्व एंड सरप्लस है उसका हम लोग कुछ ट्रीटमेंट करेंगे, कुछ हेडिंग कैलकुलेशन करेंगे, वर्किंग करेंगे। उसके बाद हम लोग को पता चलेगा कितना रिजर्व एंड सरप्लस में हम लोग को मिल रहा है और वही अमाउंट जो है हम लोग Consolidated Balance Sheet में रिजर्व एंड सरप्लस में भी ऐड करके लिख सकते हैं। तो सारे एसेट्स और लायबिलिटीज जो कि, अ, होल्डिंग और subsidiary कंपनीज में है इकट्ठा ज्वाइंट आपको देखने को मिलेगा Consolidated Balance Sheet में। साथ ही साथ इसमें एक नया चीज आपको देखने को मिलेगा जिसको बोलते हैं माइनॉरिटी इंटरेस्ट। माइनॉरिटी आप समझते हैं, माइनॉरिटी यानी अल्पसंख्यक, कम। माइनॉरिटी इंटरेस्ट क्या है जी, तो सब्सिडरी holding company के सारे एसेट्स और लायबिलिटीज यहाँ दिख रहे हैं, subsidiary company के भी एसेट्स और लायबिलिटीज यहाँ दिख रहे हैं, लेकिन ये जो शेयर कैपिटल या शेयर्स आप कह सकते हैं जो, अच्छा यहाँ हो, देखिए holding company का शेयर कैपिटल यहाँ आपको इंडिविजुअली दिख रहा है अलग से, लेकिन subsidiary company का तो नहीं दिख रहा है। तो subsidiary company का जो शेयर कैपिटल है उसका जो इंटरेस्ट है वो आपको दिखेगा। अ, आप कह सकते हैं कि subsidiary company का जो औकात है, सब्सिडरी कैपिटल का जो कैपिटल आज के डेट में है वो आपको यहाँ दिखेगा माइनॉरिटी इंटरेस्ट के नाम पर। ये रहा अलग, मैंने येलो पेन से यहाँ लिखा है, आप देख रहे हैं, इसको माइनॉरिटी इंटरेस्ट बोलते हैं। माइनॉरिटी इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं आगे हम लोग चर्चा करेंगे। आइए तो इसी एग्जाम्पल को लेकर के अब हम लोग को कुछ कैलकुलेशन सीख लेना होगा। आइए चर्चा करते हैं और समझते हैं ये चीज़ें क्या है। देखिए सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे, एक आप हम लोगों ने देखिए यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लिया है, इसको हम लोग बोलते हैं टाइम लाइन। टाइम लाइन इसको हम लोग बोल सकते हैं। मैंने अजम, अ, मान करके चला है कि फर्स्ट अप्रैल वर्ष 2020, फर्स्ट अप्रैल 2020 को स्टार्ट हुआ है और ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को ये ईयर आपका एंड होता है। दो डेट की बड़ी अहम भूमिका रहती है ऐसे प्रश्न में, इस चैप्टर में। एक हम लोग को कैलकुलेट कर लेना पड़ेगा डेट, मतलब दो लिखना होगा, एक डेट ऑफ Balance Sheet, दूसरा date of acquisition. Date of Balance Sheet का मतलब है कि किस दिन का Balance Sheet हम लोग को दिया गया है क्वेश्चन में। तो अगर इसको अगर हम लोग देखें तो हमारा जो एंडिंग डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, तो इसी डेट का हमारा हो जाएगा डेट ऑफ Balance Sheet. तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 ये हो गया आपका डेट ऑफ Balance Sheet, आप समझ गए हम। स्टार्टिंग एंड, तो डेट ऑफ Balance Sheet इसी को हम लोग बोलते हैं डेट ऑफ Balance Sheet, ये रहा। दूसरा डेट होगा डेट ऑफ एक्विजिशन। ये जो पूरा साल आपका चल रहा है, एक्विजिशन तो कभी भी हो सकता है, स्टार्टिंग में हो सकता है, एंड में हो सकता है। क्वेश्चन में अगर डेट गिवन नहीं है तो हम लोग एंड में मान के चलेंगे कि साल के अंत में हो रहा है, या फिर स्टार्टिंग में मान करके आप चलेंगे, आंसर उतना ही आना है, Balance Sheet का टोटल उतना ही होने वाला है। लेकिन अगर डेट क्वेश्चन में इंडिविजुअल कोई डेट गिवन है तो उसी डेट को हम लोग एक्विजिशन का डेट लेके चलेंगे आगे। इस क्वेश्चन में देखिए ये पूरा साल का डिटेल है और एक्विजिशन कितना कब हुआ है जी, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020, 31 दिसंबर 2020 को एक्विजिशन हुआ है। एक्विजिशन कितना हुआ है जी, 3600 शेयर का हुआ है। 3000, आगे भी हम लोगों ने देखा था उधर पहले भी कि 3600 शेयर दस-दस रुपये वाला जो है वो एक्वायर कर लिया है holding company ने, ठीक है। तो दो तो आपने समझ लिया, दो तो आपने समझ लिया कि डेट ऑफ एक्विजिशन ये, अ, sorry, uh, date of Balance Sheet ये रहा। डेट ऑफ एक्विजिशन है 31/12/2020, तो यहाँ आपको लिख देना है थर्टी फर्स्ट मार्च, सॉरी दिसंबर, थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी, ये हो गया हमारा डेट ऑफ एक्विजिशन, ये भी आपने लिख दिया। अब आगे होता है एक्विजिशन रेशियो, ये तीन काम कर लेना होगा, एक दो और एक तीन। एक्विजिशन रेशियो क्या है? एक्विजिशन रेशियो का मतलब होता है कि कितना शेयर टोटल उसके पास था, उसमें से आपने कितना लिया, कितना छोड़ दिया, कितना अक्वायर किया, कितना छोड़ दिया, रिमेनिंग शेयर्स, उसको बोलते हैं एक्विजिशन रेशियो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ अगर हम लोग देखें, यहाँ अगर हम लोग देखें एक्विजिशन रेशियो कितना होगा, तो 3600 शेयर जो अक्वायर कर लिया गया है इज टू टोटल शेयर जो है 4000 शेयर थे, 4000 में 3600 ले लिया गया है, तो चार हजार चार सॉरी चार सौ शेयर बचा रह गया। तो ये हो गया, अगर आपका कितना शेयर हो जाएगा जी रेशियो, हम्म देखिए तो रेशियो आपका कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा नाइन इज टू वन, है ना, नाइन इज टू वन। इसको बोलते हैं एक्विजिशन रेशियो नाइन इज टू वन। इन सब का आगे हम लोग को जरूरत पड़ेगा तो अभी अपन कर ले। तो एक्विजिशन रेशियो हो गया नाइन इज टू वन। अगर सेवेंटी परसेंट शेयर ले लिया रहता तो सेवेंटी इज टू थर्टी। तो यहाँ पर तो देख लो आप इनडायरेक्टली दिख रहा है नाइन्टी परसेंट शेयर खरीद लिया, चार हज़ार का नाइन्टी परसेंट छत्तीस सौ होता है, आप देख रहे हैं, तो वन यानी टेन परसेंट शेयर बचा रह गया है। आगे बढ़िए, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितने में खरीदा है, इतने शेयर को कितने में खरीदा है, तो ये तो आपको यहाँ दिख रहा है, आपको इन्वेस्टमेंट में पचास हज़ार रुपये में खरीदा है तीन हज़ार छः सौ शेयर को, पचास हज़ार रुपया। तो इसी को हम लोग बोलते हैं कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। आइए, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपका हो गया पचास हज़ार रुपया। तो ये आपका ये एक दो तीन चार छोटा छोटा जो पॉइंट था इसको हम लोगों ने कवर कर लिया। इसके बाद अब हम लोग कैलकुलेशन करेंगे, चार हम लोग को कैलकुलेशन करना पड़ेगा। एक तो सबसे पहले हम लोग को calculation of pre acquisition profit यानी कैपिटल प्रॉफिट कहते हैं, दूसरा है पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट यानी रेवेन्यू प्रॉफिट, तीसरा माइनॉरिटी इंटरेस्ट और चौथा गुडविल और कैपिटल रिजर्व क्या होगा वो कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग को प्री एक्विजिशन प्रॉफिट कैलकुलेट करना है। आइए हम लोग फिर से वही टाइमलाइन में समझते हैं प्री एक्विजिशन प्रॉफिट क्या है। सुनिए, कहते हैं कि subsidiary company के Balance Sheet के अंदर जितने भी रिजर्व और सरप्लस हैं, उस रिजर्व और सरप्लस में से जैसे कि general reserve, reserve fund, dividend equalisation fund, interim dividend, propose dividend और, अ, क्या हो सकता है जी, अ, प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस या पीएल अप्रोप्रिएशन का क्रेडिट बैलेंस यानी प्रॉफिट हो, इन सब में से, इन सब में से एक्विजिशन के पहले यानी जिस दिन एक्विजिशन हुआ है उसके पहले रिजर्व एंड सरप्लस कितना कमाया गया है, कमाया है subsidiary company ने, और एक्विजिशन के बाद भी तो चली रही कंपनी, कंपनी को तो बंद नहीं किया गया है, हाँ बस अक्वायर कर लिया गया है। तो, अ, ये जो है यानी एक्विजिशन के पहले कितना रिजर्व एंड सरप्लस कमाया है कंपनी ने और एक्विजिशन के बाद वाले डेट में जो है कंपनी ने कितना रिजर्व एंड सरप्लस कमाया है। तो ये जो एक्विजिशन जो डेट है, एक्विजिशन के पहले जितना भी प्रॉफिट वगैरह कमाया गया है इसको हम लोग बोलते हैं प्री इसी को तो हम लोग बोलते हैं प्री एक्विजिशन प्रॉफिट, जिसके अंदर में जितने भी तरह के आपके रिजर्व्स होंगे, पीएल का प्रॉफिट होगा, डिविडेंड होगा, इन सब का हम लोग दो हिस्सा कर देंगे, दो हिस्सा कर देंगे हम लोग। एक हिस्सा इस बॉर्डर लाइन यानी इस लाइन के पहले, एक्विजिशन के पहले जितना रिजर्व में सरप्लस कमाया गया है उसको अलग कर लेंगे, और इस लाइन के पहले बॉर्डर के बाद जो प्रॉफिट कमाया गया है रिजर्व में सरप्लस का उसको हम लोग बोलेंगे पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट या फिर रेवेन्यू प्रॉफिट। करने का तरीका क्या है, आगे आइए बात करते हैं। चलो जी, तो पहला चार हेडिंग में पहला हेडिंग हम लोग का है प्री एक्विजिशन प्रॉफिट। इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं कि अगर हम लोगों ने किसी कंपनी को अगर, अ, होल्ड कर लिया है, उसका कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है, वो हमारा subsidiary company है, तो इस होल्डिंग करने के कारण उस कंपनी से हम लोगों को प्री एक्विजिशन प्रॉफिट के नाम पर क्या मिल रहा है, पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट के नाम पर क्या मिल रहा है, क्या है बेनिफिट, आइए करते हैं चर्चा। और पहला है हेडिंग प्री एक्विजिशन प्रॉफिट। देखिए तो लाइन के अनुसार हम लोग अलग-अलग कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो हम लोगों ने, अच्छा ये देखो, तो ये सारा प्रॉफिट वगैरह जो है कहाँ से लेना है जी, तो ये हम लोग subsidiary company के Balance Sheet से लेंगे। जैसे एक बार देख लेते हैं, चलो ये रहा सब्सिडी, ये सारा चार जो कैलकुलेशन है सिर्फ और सिर्फ हम लोग को subsidiary company के Balance Sheet से ही देखना है, भूल के भी आप holding company के Balance Sheet नहीं देख लेना अभी। चलो तो subsidiary company के Balance Sheet के अंदर जो भी रिजर्व एंड सरप्लस हैं, जैसे यहाँ पर अगर आप देखिए तो, अ, शेयर कैपिटल तो नहीं होगा और ये तीनों है लाइबिलिटीज, बचा जनरल रिजर्व और स्टेटमेंट ऑफ पीएल, यानी ये जो दो आइटम है इन दोनों का ही, इन दोनों का ही हम लोग करेंगे कैलकुलेशन, इन दोनों का ही हम लोग करेंगे कैलकुलेशन। काहे का कैलकुलेशन करेंगे जी, प्री एक्विजिशन और पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट अलग-अलग कैलकुलेशन करेंगे। तो फिर से एक बार बता दूं, subsidiary company के Balance Sheet में से लायबिलिटी साइड में जो रिजर्व एंड सरप्लस है उसी रिजर्व एंड सरप्लस से हम लोग को अलग-अलग करना होगा प्री एक्विजिशन प्रॉफिट और post acquisition profit. For example ये प्री एक्विजिशन के लिए मैंने आइटम ले लिया, अब जरूरी नहीं है कि सारे क्वेश्चन में ये सारे आइटम हो, मैक्सिमम आइटम मैंने ले लिया है। जैसे कि अगर आपका रिजर्व क्वेश्चन में गिवन हो तो प्री एक्विजिशन प्रॉफिट, तो टोटल प्रॉफिट, अच्छा एक समझ लेते हैं आइए। जैसे ये साल भर का जैसे रिजर्व है, एक समझ लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा बाकी आगे। जैसे साल भर का जो रिजर्व है, पूरे इस एक साल में जो रिजर्व कमाया गया है वो कितना रिजर्व कमाया गया है जी, बारह हज़ार रिजर्व कमाया है, गया है मान लेते हैं। तो इस, तो अब यहाँ टाइमिंग आप देखिए, प्री एक्विजिशन टाइम जो है ये देखिए नौ महीने का है, है ना, ये नौ महीने का टाइम, ये प्री एक्विजिशन टाइम है, पीरियड है, और पोस्ट एक्विजिशन पीरियड जो है ये तीन महीने का है। तो नौ महीने में जितना भी रिजर्व एंड सरप्लस कमाया गया है इसको हम लोग बोलेंगे प्री एक्विजिशन प्रॉफिट। इस तीन महीने में एक्विजिशन के बाद जो प्रॉफिट कमाया गया उसको हम लोग बोलेंगे पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट। और इस प्रॉफिट में सारे के सारे आइटम्स इंक्लूड होंगे जो भी रिजर्व एंड सरप्लस में होंगे subsidiary company के Balance Sheet में। देखिए तो रिजर्व में मान लिया टोटल रिजर्व है बारह हज़ार, तो इस बारह हज़ार में से क्या हो जाएगा जी, इस बारह हज़ार को क्या कर देंगे नाइन बाई ट्वेल्व, नौ महीने का रिजर्व को हम लोग कर लेंगे इधर, यानी नाइन बाई ट्वेल्व तो नौ हज़ार इधर हो जाएगा और तीन हज़ार इधर हो जाएगा। अभी तो एग्जाम्पल में बता रहा हूँ, आगे करेंगे डिटेल में। पीएल, पीएल मान लेते हैं टोटल हमारा थर्टी थाउजेंड है, तो इस थर्टी थाउजेंड टोटल में क्या करेंगे जी, तो नाइन बाई ट्वेल्व इधर कर लेंगे और थ्री बाई ट्वेल्व इधर, तो नौ महीने का कर लेंगे तो ये बाईस हज़ार पाँच सौ इधर हो जाएगा और दो, सॉरी सात हज़ार पाँच सौ आपका उधर हो जाएगा। ठीक है, वैसे ही डिविडेंड, डिविडेंड मान लेते हैं कि छः हज़ार रुपये का डिविडेंड है, तो छः हज़ार का अगर टोटल डिविडेंड है तो इस छः हज़ार में जो है नौ महीने का डिविडेंड इधर रख लेंगे हम लोग, नाइन बाई ट्वेल्व पैंतालीस सौ इधर हो जाएगा और फिर उधर आपका कितना हो जाएगा पंद्रह सौ रुपये आपका प्रपोज डिविडेंड या डिविडेंड उधर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग ये सब चला जाएगा, यानी ये जो है आप नाइन थाउजेंड, बाईस हज़ार पाँच सौ, चार हज़ार पाँच सौ ये चला जाएगा आपका प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में। दूसरे तरफ तीन हज़ार, साढ़े सात हज़ार और आपका ये जो है पंद्रह सौ ये चला जाएगा पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट में। फिर अलग-अलग अपन उसका रेशियो में शेयर कर देंगे। आइए फिर से हम लोग वहीं चलते हैं। तो, <clears throat> तो आपने देख लिया कि प्री एक्विजिशन प्रॉफिट के लिए हम लोगों को सारा प्रॉफिट लेना है, रिजर्व एंड सरप्लस लेना है, subsidiary company के Balance Sheet से लेना है। तो मैंने मान लिया कि हमारे कंपनी में subsidiary company के Balance Sheet में ये सब है, रिजर्व है, जनरल रिजर्व है, प्रॉफिट एंड लॉस का अगर क्रेडिट बैलेंस है तो फिर प्रॉफिट है, <clears throat> interim dividend, final dividend, propose dividend, profit and loss appropriation, जो भी हो प्रॉफिट। तो अब हम लोग इसमें टोटल लगा लेंगे तो ये आपका, अ, प्री एक्विजिशन प्रॉफिट यानी कैपिटल प्रॉफिट का टोटल आ जाएगा। और फिर इस प्रॉफिट को जो है हम लोग दोनों को, यानी holding company को और subsidiary company को, दोनों का टुकड़ा, दोनों का हिस्सा हम लोग अलग-अलग कर देंगे, कितना होल्डिंग का कितना सब्सिडरी का। आइए शेयर ऑफ होल्डिंग लिमिटेड, जैसे हम लोगों का अजम्पशन भी बता रहा था कि नाइन इज टू वन का रेशियो है, यानी जो भी होगा वो नाइन बाई टेन हिस्सा मिलेगा होल्डिंग को, वन बाई टेन हिस्सा मिलेगा सब्सिडरी को। तो इस कैपिटल प्रॉफिट में, यानी इस प्री एक्विजिशन प्रॉफिट जो आपका यहाँ दिख रहा है, इस प्रॉफिट में होल्डिंग का शेयर कितना होगा जी, मान लो जो भी अमाउंट यहाँ पर आया होगा, मान लो एक ला-, मान लो ये टोटल प्रॉफिट होकर के कैलकुलेट होकर के, अच्छा देख ही लेते हैं, चलो चलो जी अपन एग्जाम्पल लेके चल रहे तो क्या दिक्कत है। तो ये पाँच और तीन आठ हज़ार है, है ना, तो पाँच और तीन आठ हज़ार में तो यहाँ अगर आप टोटल करेंगे ना, देखिए होगा क्या ना, यहाँ का टोटल अगर आप करेंगे तो आठ हज़ार का तो भाई नाइन बाई ट्वेल्व यहाँ पर आना चाहिए, तो यहाँ पर तो छः हज़ार हो जाएगा। तो इस केस में जो हम लोगों ने एग्जाम्पल लिया है उस अलग अलग करेंगे, है ना, वो तो, तो टोटल जो है आठ हज़ार हो रहा है दोनों रिजर्व में सरप्लस को मिलाकर, उसमें नाइन बाई ट्वेल्व छः हज़ार इधर रहेगा और दो हज़ार उधर चला जाएगा। तो इस छः हज़ार का जो टोटल हो गया हमारा, है ना, तो इस छः हज़ार में, इस छः हज़ार में नाइन बाई टेन होल्डिंग का, इसी छः हज़ार में one by ten, one by ten subsidiary का, ये हो जाएगा फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड, ये सिक्स हंड्रेड, ठीक है। तो ये हो गया, दोनों का हिस्सा अलग अलग हो गया। क्या करेंगे इसका आगे हम लोग आगे चर्चा करेंगे। प्री एक्विजिशन प्रॉफिट कैलकुलेट करने के बाद अब आइए हम लोग कैलकुलेट करेंगे पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट। चलो जी, पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट या जिसको हम लोग कह सकते हैं रेवेन्यू प्रॉफिट क्या है, आइए। पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट में वो सारे आइटम्स आएंगे जो कि हमारे प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में आए हैं, यानी वही के वही सारे आपके general reserve, PL account, reserve, propose dividend, interim dividend, final dividend जो भी होगा, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन का जो भी अमाउंट होगा, इसमें हम लोग का जो तीन महीने का है, यानी इस एग्जाम्पल के लिए नौ महीने का प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में उधर चला गया और तीन महीने का जो जनरल रिजर्व है, यानी ये सारे के सारे कितने आएंगे, ये तीन महीने के लिए आएंगे, है ना। इस क्वेश्चन के अनुसार हमारे अजम्पशन के लिए हम लोगों ने जो किया है, हो सकता है कि छः महीने के बाद ही एक्विजिशन हो गया तो छः महीना इधर छः महीना उधर, आठ महीने के बाद एक्विजिशन हो गया तो आठ महीना इधर और चार महीना उधर, ऐसा होता है। आप इसको पकड़ के मत रखना। चलो, तो जनरल रिजर्व जो है ये तीन महीने का कितना हो गया, कितना बचा है, उसी तरह से प्रॉफिट, उसी तरह से आपका रिजर्व, प्रपोज डिविडेंड वगैरह वगैरह। इसमें अब इसी अमाउंट में हम लोग रेशियो अलग अलग कर लेंगे यहीं पर, यानी इस टोटल अमाउंट में, यानी एग्जाम्पल में देख लेते हैं। चलो बिल्कुल एकदम फिगर भी आपको अलग अलग दिखे ऐसा करते हैं अपन कुछ। आइए, तो पाँच हज़ार का है जनरल रिजर्व, पीएल है तीन हज़ार का, पाँच हज़ार का जनरल रिजर्व है। तो देखो जी इसमें क्या है ना कि तीन महीने का आएगा, है ना, तो पाँच हज़ार और तीन हज़ार, ये बस यही दो आइटम है। तो ये टोटल बारह महीने का है। नौ महीने का जो है ये हम लोगों ने प्री एक्विजिशन में ऑलरेडी ले लिया है, उधर कैलकुलेट कर लिया। तीन महीने का हम लोग यहाँ कर लेंगे और पीएल भी तीन महीने का हम लोग यहाँ ले लेंगे। पाँच हज़ार का थ्री बाई ट्वेल्व ये हो जाएगा आपका तीन हज़ार सात सौ पचास और ये आपका हो जाएगा बाईस सौ पचास, ठीक है। अब ये हमारा जो है यानी यही अमाउंट यहाँ हमारा आने वाला है टोटल अगर हम लोग कर देंगे। अच्छा ये वन, अरे ये कहाँ से आएगा यार, ये तो उधर जाने वाला है। यहाँ पर आएगा आपका तीन महीने का तो वन फोर्थ हो जाएगा आपका, तो ये हो जाएगा सात सौ पचास और ये हो जाएगा आपका बारह सौ पचास, यानी टोटल अगर कर ले तो दो हज़ार, तो यहाँ पर टोटल आपका दो हज़ार हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस बारह सौ पचास में holding company कितना शेयर होगा तो नाइन बाई टेन होगा, और इसका शेयर कितना होगा तो ये हो जाएगा वन बाई टेन। तो यहाँ नाइन बाई टेन बारह सौ पचास का हम लोग कर लेंगे, जो कि होना चाहिए आपका ग्यारह सौ पच्चीस और ये होना चाहिए एक सौ पच्चीस। उसी तरह से सात सौ पचास का यहाँ नाइन बाई टेन कर लेंगे, ये होना चाहिए सिक्स सेवेंटी फाइव और वन बाई टेन कर लेंगे तो ये हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव। हाँ इतना ही होगा, ठीक है। फिर अपन टोटल लगा लेंगे। holding company का ये रेवेन्यू यानी प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में होल्ड ये टोटल इसका हो जाएगा ग्यारह और छः सत्रह और एक अट्ठारह सौ रुपया हो जाएगा इसका, और इसका हो जाएगा आपका दो सौ रुपया, ठीक है। अब मज़े की बात क्या है, Consolidated Balance Sheet में क्या है कि हम लोगों को ये वाला लेके चलना है कि holding company को जो मिला है यही मिला है, है ना, ये वाला, ये वाला काम का चीज़ है, ये जाएगा आपका Consolidated Balance Sheet में, ये अमाउंट जाने वाला है। यानी holding company का अपना जो भी जनरल रिजर्व रहा होगा उसमें हम लोग ग्यारह सौ पच्चीस ऐड करके आउटर कॉलम में शो कर देंगे। holding company का अपना प्रॉफिट एंड लॉस में कुछ बैलेंस रहा होगा उसमें हम लोग छः सौ पच्चीस ऐड करके आउटर कॉलम में ऐड कर देंगे। तो यही इसका पार्टिसिपेशन है। अगर अमाउंट अलग-अलग ना करके रखें तो फिर कैलकुलेट करने में झंझट होगा, इसीलिए अमाउंट हम लोग यहाँ अलग कर लेते हैं। आगे आइए, तो सर इसका क्या करेंगे, जब हम लोग माइनॉरिटी इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो वहाँ पर ये वाला अमाउंट का जरूरत पड़ेगा, यानी subsidiary company का जो पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट जो आपका है, है ना। आगे बात करेंगे हम लोग, आइए। पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट कैलकुलेट करने के बाद अब हम लोग कैलकुलेशन करेंगे माइनॉरिटी इंटरेस्ट। माइनॉरिटी इंटरेस्ट क्या है, आइए बात करते हैं। holding company के द्वारा जो शेयर्स एक्वायर कर लिया गया है उसके बाद जो बचा हुआ जो रिमेनिंग शेयर कैपिटल है उसको हम लोग बोलते हैं उसका सम टोटल, और कुछ और भी टोटल में हम लोग करते हैं। तो इसका सम टोटल अमाउंट जो है इसको हम लोग बोलते हैं माइनॉरिटी इंटरेस्ट। यानी एक तरह से अगर हम लोग कहें तो holding company के Balance Sheet के अंदर जो subsidiary company का जो उसका शेयर कैपिटल है उसको एक लम्स, एक सिंगल वर्ड में हम लोग बोलते हैं माइनॉरिटी इंटरेस्ट। कैसे कैलकुलेट करेंगे आइए देखते हैं। <clears throat> कुल मिलाकर बात अगर हम लोग करें तो बात यह है <clears throat> कि share capital, share capital of subsidiary company plus, uh, uh, shares in reserve and surplus of subsidiary company in pre acquisition profit, in post acquisition profit, इन तीनों का सम टोटल करते हैं, यही है माइनॉरिटी इंटरेस्ट। आइए देखते हैं कैसे होगा। तो सबसे पहले तो remaining share capital of S limited, जैसे इस सिचुएशन जो हम लोगों ने एज्यूम किया है उसके अनुसार ती-, अ, टोटल 4000 शेयर है 10 रुपये वाला, उसमें से, अ, 3600 शेयर जो है holding company ने एक्वायर कर लिया, 400 शेयर बचे रह गए हैं। उसका वैल्यू <clears throat> उसका वैल्यू अगर देखें तो 400 इंटू दस, चार हज़ार रुपये का शेयर कैपिटल हो गया यहाँ पर। और प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में इसका हिस्सा, पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट में इसका हिस्सा, आइए वो भी देख लेते हैं। कैलकुलेट तो हम लोगों ने किया ही है। प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में, प्री एक्विजिशन में देखिए हम लोगों ने इसका, अ, शेयर किया था सब्सिडरी का 600 रुपया, टोटल 600, और इसमें किया था 200, 600 और 200, है ना। आइए तो ये 600 रुपया यहाँ ऐड हो जाएगा, 200 यहाँ ऐड हो जाएगा, है ना। तो ये हो गया आपका रिजर्व एंड सरप्लस में जो बचा रह गया हिस्सा है सब्सिडरी का, और ये हो गया आपका शेयर कैपिटल, ठीक है, और इसका टोटल जो है 4800, यही हो गया आपका माइनॉरिटी इंटरेस्ट। इसी को हम लोग बोलते हैं, कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं है। तो इस तरह से हम लोग कर लेते हैं। इसके बाद अगर subsidiary company के Balance Sheet में अगर आपको गुडविल दिख रहा हो तो उस गुडविल को भी हम लोग राइट ऑफ कर देते हैं, ठीक है। आ, लेकिन इसका हिस्सा तो वन बाई टेन ही होगा। तो हाँ, तो गुडविल मान लो अगर 10,000 है तो इस दस, इस, इस 10,000 वाले जो गुडविल है, इस गुडविल को कितना राइट ऑफ करेंगे, तो मान लिया 10,000 का गुडविल है तो 10,000 में इसका वन टेन ही हिस्सा है, तो 1,000 को हम लोग इसमें, अच्छा ये जो माइनॉरिटी इंटरेस्ट है ना, ये बाय नेचर क्रेडिट आइटम होता है, गुडविल जो है ये बाय नेचर डेबिट आइटम होता है। तो 4,800 में से 1,000 गया, बचा 3,600 रुपया, ठीक है। इसको बोलते हैं माइनॉरिटी इंटरेस्ट। इसका पोजीशन Consolidated Balance Sheet में होगा, यानी Consolidated Balance Sheet में लायबिलिटी साइड में हम लोगों को ये 3,600 रुपया दिखाना पड़ेगा, और बाय नेचर ये क्रेडिट आइटम है, ठीक है। आइए ये कैलकुलेशन होने के बाद, अच्छा गुडविल राइट ऑफ इसलिए करते हैं ना कि जिस कंपनी का मोर देन 50% शेयर बिक चुका है, किसी ने खरीद लिया है, उस कंपनी का भी मार्केट में कोई गुडविल होता है क्या जी? नहीं नहीं, इसलिए ऐसे केस में गुडविल को राइट ऑफ कर देते हैं, हटा देते हैं। आगे आइए, चौथा केस है आपका, चौथा कैलकुलेशन, लास्ट कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा गुडविल या Capital Reserve. ये पहले आपने किया है, सीखा भी है, वही कैलकुलेशन करना है। तो सबसे पहले तो हम लोग को देखना है cost of acquisition. Cost of acquisition का मतलब है कितने में, यानी इन्वेस्टमेंट कितना किया है, कितने रुपये का इन्वेस्टमेंट holding company ने subsidiary company में किया है, यानी जो शेयर एक्वायर किया है उसको कितने रुपये में एक्वायर किया है। हमारा एग्जाम्पल कहता है पचास हज़ार रुपये में खरीदा है हम लोगों ने, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा पचास हज़ार रुपया, जितना में आपने शेयर को खरीद लिया है पचास हज़ार रुपये में खरीद लिया है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, या फिर amount paid by holding company to acquire his shares, जो भी हो इट्स शेयर्स, तो पचास हज़ार। अब इसमें से माइनस करते हैं nominal value of share. Nominal value कितना है, तीन हज़ार छः सौ शेयर इंटू दस, दस रुपया एक शेयर का जो वैल्यू उसको नॉमिनल वैल्यू बोलते हैं। तो तीन हज़ार छः सौ इंटू दस, ये हो जाएगा छत्तीस हज़ार रुपये का शेयर। तो छत्तीस हज़ार रुपया अपन माइनस कर देंगे, बचेगा चौदह हज़ार रुपया। ठीक है, अब कहता है कि less share of H limited in pre acquisition profit, यानी holding company को प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में कितना हिस्सा मिला है। आइए, तो प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में holding company का शेयर है पाँच हज़ार चार सौ रुपया। ये एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए अच्छे से। तो यही, यही पाँच हज़ार चार सौ रुपया हम लोग इसमें से लेस कर देंगे, आ, तो बचेगा आठ हज़ार छः सौ रुपया, ये बचा रहेगा। ठीक है, अगर ये वाला अमाउंट, यहाँ प्लस माइनस लिखा है, देखिए, अगर ये अमाउंट प्लस में आ गया तो फिर गुडविल, ये अमाउंट अगर माइनस में आ गया तो फिर Capital Reserve, यहाँ पर देखिए मैंने लिख दिया है। ठीक है, कहना नहीं होगा कि अगर subsidiary company के बुक में अगर गुडविल है, जो मैंने एग्जांपल में उधर लिया दस हज़ार रुपया, तो अगर गुडविल है तो उस गुडविल को लेस करना पड़ेगा, यहाँ गुडविल को राइट ऑफ करना पड़ेगा। इसको ऐसे करते हैं हम लोग यहाँ पर। हम्म, अगर आपका गुडविल है तो उसको हम लोग को यहाँ पर करना पड़ेगा लेस, है ना, गुडविल राइट ऑफ या रिटर्न ऑफ, रिटर्न ऑफ कितना, तो एग्जाम्पल में हम लोगों ने अभी माना है दस हज़ार का गुडविल है तो नाइन बाई टेन इसका हिस्सा है, तो नौ हज़ार रुपया हम लोग इसमें से माइनस कर देंगे तो चार सौ आ जाएगा, है ना। तो अगर ये, ये वही वाला अमाउंट है, अगर प्लस में आएगा तो गुडविल, माइनस में आएगा तो फिर Capital Reserve. ठीक है, तो अब आप देखिए ये तो प्लस वाला आ रहा था, ये माइनस है, देख रहे हैं ना, माइनस किया हम लोगों ने, तो माइनस, तो ये माइनस वाला हो गया, तो ये हमारा हो गया Capital reserve. और अगर हमारे इस क्वेश्चन में मान लिया जाए कि गुडविल नहीं रहता, ओल्ड गुडविल जो हम लोग का दिख रहा है Subsidiary company का बैलेंस में दस हज़ार रुपया, वो गुडविल अगर नहीं रहता तो हमारा क्वेश्चन तो यहीं पर कंप्लीट हो गया था। फिर तो आप देखिए पॉजिटिव वैल्यू आ रहा था, तो फिर हमारा ये गुडविल हो जाता क्वेश्चन में आठ हज़ार छः सौ रुपये का, है ना। इस तरह से बातें होती हैं। चलो जी, तो फटाफट से आप क्या करो, हाँ तो अब इतना होने के बाद अब आप देखो, इतना सब करने के बाद अब अपन आते हैं फिर से Consolidated Balance Sheet, जो हमारे ये क्वेश्चन का मेन पार्ट है। कैसे बनाएंगे Consolidated Balance Sheet, आओ चलो देखते हैं जी। ये रहा Consolidated Balance Sheet, फिर से एक बार चर्चा कर लेते हैं। Consolidated Balance Sheet ही बनाना है, सारा तामझाम कैलकुलेशन करने के बाद क्या करना है जी, ये शेयर कैपिटल जो है ये आपका holding company का शेयर कैपिटल आएगा, सिर्फ holding company का शेयर कैपिटल आता है। जनरल रिजर्व जो है ये holding company का अपना प्लस पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट से holding company को जो जनरल रिजर्व मिला होगा, जो पीएल मिला होगा, वो holding company के अपने जनरल रिजर्व में हम लोग ऐड करके यहाँ पर लिख देंगे आउटर कॉलम में, वही पीएलओ में करना है। इंटरिम डिविडेंड में भी वही करना है, बैंक लोन में, क्रेडिटर्स में, बिल्स पेबल में वही काम करना है। और एक नया चीज़ आप देख रहे हैं माइनॉरिटी इंटरेस्ट, ये अमाउंट कहाँ से आएगा सर? अभी जो हम लोगों ने चार हेडिंग का कैलकुलेशन किया है, तीसरे हेडिंग का कैलकुलेशन माइनॉरिटी इंटरेस्ट, ये वो अमाउंट वहीं से हम लोग यहाँ लिखेंगे। ये हो गया हमारे subsidiary company का जो औकात है, जो शेयर कैपिटल है, सब इसी में घुसा हुआ है, यानी शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व सब इसी में है, माइनॉरिटी इंटरेस्ट बोलते हैं इसको। एसेट्स में देखो, होल्डिंग का प्लस subsidiary company का दोनों का बिल्डिंग का अमाउंट टोटल करके लिखेंगे, वैसे ही मशीन, स्टॉक, डेटर, कैश, ठीक है। ये हो गया हमारा Consolidated Balance Sheet बोलते हैं, इकट्ठा दोनों का, दोनों साइड का टोटल इक्वल हो जाएगा, ये Balance Sheet आपका तैयार है। यही है हमारा क्वेश्चन का फाइनल सॉल्यूशन, जिसके लिए हम लोग को इतना काम करना पड़ेगा, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन में आपको क्या होता है कि दोनों कंपनी के बीच में जो कुछ ट्रांजैक्शंस होते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं इंट्रा कंपनी ट्रांजैक्शंस, उसको हम लोग को राइट ऑफ कर देना पड़ता है। इसको हम लोग कॉन्ट्रा एंट्री बोलते हैं, कैंसिल कर देना होगा। कैसे करेंगे, जब आएगा सिचुएशन तब हम लोग चर्चा करेंगे, अभी इतना ही समझिए। चलो जी, पहले तो फर्स्ट पेज का इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। चलो जी, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। अभी जो नेक्स्ट हम लोगों ने समझा था इस चैप्टर का, चलो जी, ये भी आ जा रहा है एक बार में। चलो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो इसका। चलो तो आज हम लोगों ने holding company क्या है, सब्सिडरी क्या है और holding company के एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं, सारा कुछ समझ लिया, सीख लिया। और चार जो हम लोग का हेडिंग कैलकुलेशन करना पड़ता है, यानी आपका, अ, pre acquisition profit, post acquisition profit और उसके बाद आपका माइनॉरिटी इंटरेस्ट, गुडविल या फिर capital reserve. Pre acquisition period क्या है, पोस्ट एक्विजिशन पीरियड क्या है, date of acquisition, date of balance sheet और एक्विजिशन रेशियो क्या है, हम लोगों ने चर्चा कर लिया है सब सारे पर। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन भी क्या है हम लोगों ने देख लिया, कैसे दिखेगा Balance Sheet में। सारा चारों का कैलकुलेशन हम लोग को करना है, अ, subsidiary company के Balance Sheet से। तो आज हम लोगों ने सारा कॉन्सेप्ट तैयार कर लिया है। आप इस वीडियो को दो चार बार घुमा फिरा करके देखिए, बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। और नेक्स्ट क्लास से जो है हम लोग इस क्वेश्चन, अ, चैप्टर का जो है क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आज हम लोग इतना ही करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।